नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल STUDY FOR WIN में। मैं मृदुल टाइम एंड वर्क के नेक्स्ट पार्ट के साथ आप सभी के साथ हूँ। आशा करता हूँ आपको टाइम एंड वर्क के पुराने वीडियोस, पुराने पार्ट समझ में आए होंगे और आपने उन्हें काफ़ी लाइक किया होगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना टाइम एंड वर्क का पार्ट 4। आज के हमारे इस पार्ट का पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1। पाँच पुरुष किसी कार्य को छः दिन में तथा दस महिलाएँ उसी कार्य को पाँच दिन में कर लेती हैं, तो तीन पुरुष तथा पाँच महिलाएँ मिलकर उसी कार्य को कितने दिन में कर लेंगे। इस प्रकार के जो प्रश्न हैं वो बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, बहुत ही इजी होते हैं, ठीक है, लेकिन फिर भी गलतियां हो जाती हैं। वही एक बात जो मैं हमेशा बताता हूँ, कॉन्सेप्ट क्लियर ना होने की वजह से, थोड़ी सी जल्दी की वजह से, थोड़ा सा जल्दी रहती है एग्जाम में कि जल्दी से जल्दी मैं सॉल्व कर लूँ, क्योंकि टाइम बाउंडेशन रहती है। बट अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आपको ऑटोमेटिकली कॉन्फिडेंस रहेगा, आप कॉन्फिडेंस आपके अंदर होगा और आप क्या क्वेश्चन को बहुत ही कम टाइम में with the help of concept हल कर लेंगे, ठीक है। तो देखते हैं इस प्रकार के प्रश्न किस तरीके से हल करते हैं। इस प्रकार के प्रश्नों को हल करने के लिए एक फॉर्मूला होता है, वो ये है आपका M D H upon W, यानी M one into D one into H one upon W one is equal to M two into D two into H two बटे W two. M D H W क्या है? एम मतलब है कि मनुष्यों की संख्या, कितने मनुष्य है, पुरुष और महिलाएँ, मेल फीमेल दो ही होते हैं, तो कितने मनुष्य है। डी है आपका डेज, कितने दिन है। एच है आपका आवर्स, कि कहे कि इतने दिन में इतने घंटे काम करता है, आठ घंटे, दस घंटे, बीस घंटे, अपॉन डब्लू, और डब्लू जो है वो आपका क्या है, वर्क है, कार्य, ठीक। तो पहले दिया गया है पाँच पुरुष किसी कार्य को छः दिन में तथा दस महिलाएँ उसी कार्य को पाँच दिन में करते हैं, तो पाँच इंटू छः, मैंने क्या बताया आपको, एम इंटू डी, यानी कि आदमी कितने हैं, पाँच हैं, डेज कितने हैं, छः हैं, तो पाँच इंटू छः, लेकिन एक तरफ मेल है और एक तरफ आपके क्या है, फीमेल, यानी वुमेन, मैन और वुमेन। तो यहाँ पे हमने एम लिखा, यहाँ पे हमने डब्लू लिखा, तो एम इंटू डी, आवर्स है नहीं, वर्क कोई है नहीं, तो एच और डब्लू का यहाँ पर कोई काम नहीं है। जो जो चीज़ें हमें दी जाएंगी उस हिसाब से हमारा फॉर्मूला क्या होगा, मॉडिफाइड हो जाएगा। उस तरीके से हम अपने फॉर्मूले को क्या कर लेंगे, बदल लेंगे, ठीक है। तो एम है हमारा पाँच, कार्य है हमारा छः, तो पाँच इंटू छः मैन बराबर दस वुमेन है, तो एम की जगह दस इंटू डी टू की जगह क्या, पाँच दिन डेज। तो इसको हमने सॉल्व किया तो हमें मिला one man is equal to five by three women, यानी दस बटे छः वुमेन, तो दो पंचे दस, दो तिया छः, तो एक मैन बराबर किसके हो गया, पाँच बटे तीन वुमेन के। अब कहा गया है तीन पुरुष तथा पांच महिलाएं मिलकर कितने दिन में कार्य कर लेंगे, तो तीन पुरुष यानी तीन मैन प्लस पाँच वुमेन। अब या तो मैन मैन हो या वुमेन वुमेन हो, तब हम क्वेश्चन को क्या कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे क्या प्राप्त कर लिया, हमने प्राप्त कर लिया है एक मैन बराबर पाँच बटे तीन वुमेन। तो एम की जगह हम रख देंगे पाँच बटे तीन डब्लू। तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो यह जाएगा पाँच प्लस प्लस बराबर दस वुमेन। ठीक, फिर हम अपना वही फॉर्मूला लगाएंगे एम इंटू डी वाला, तो दस इंटू पाँच, यानी कि यहाँ पे हमें वुमेन मिली है तो हम ऊपर से वुमेन वाली संख्या को ही लेंगे। तो दस इंटू पाँच बराबर दस इंटू एक्स। एक्स क्या है, हमें दिन निकालने हैं, हम एक्स मान लेंगे, वाई मान लेंगे, ए जेड का खा गा कुछ भी मान सकते हैं, मैंने एक्स माना है। तो दस इंटू पाँच बराबर दस इंटू एक्स, दस से दस कैंसिल हो गया तो एक्स बराबर पाँच दिन, यानी क्या तीन पुरुष तथा पाँच महिलाएं पाँच दिन में जो कार्य है उसको कर लेंगे। ये जो क्वेश्चन है बहुत ही ईजी होते हैं, एग्ज़ाम्स में पूछे जाते हैं और आपके जो अपकमिंग कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स हैं उनमें ये डेफिनेटली पूछे जाएंगे, या इस टाइप के क्वेश्चंस या प्रीवियस वीडियोस में जो मैंने क्वेश्चन बताए थे उस टाइप के क्वेश्चंस आने ही आने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना देखते हैं। तीन आदमी अथवा छः महिलाएं किसी काम को सोलह दिन में करती हैं, बारह आदमी तथा आठ महिलाएं कितने दिन में उसी कार्य को कर लेंगे? मतलब तीन आदमी अथवा छः महिलाएं, इसका मतलब क्या हुआ कि तीन आदमी जो है वो छः महिलाओं के बराबर है, यानी three man is equal to six women. या इसको हम सॉल्व करेंगे तो एक मैन बराबर छः बटे तीन, तीन दूनी छः, तो एक मैन बराबर कितना, तीन दूनी छः यानी दो वुमेन। तो बोला गया है बारह आदमी तथा आठ महिलाएं कितने दिन में उसी कार्य को कर लेंगे। तो ठीक उसी प्रकार जैसे हमने पिछले वाले प्रश्न में आदमी और वुमेन, यानी या तो हम आदमी को महिलाओं में कन्वर्ट कर लेंगे या महिलाओं को पुरुष में कन्वर्ट कर लेंगे, तभी तो हम सेम संख्याओं को ही तो जोड़ या घटा सकते हैं। तो बारह मैन प्लस एट वुमेन, तो एक मैन बराबर दो वुमेन है, तो मैन की जगह हमने रख दिया दो, तो बारह इंटू दो प्लस आठ यानी चौबीस प्लस आठ यानी बत्तीस वुमेन। तो छः महिलाएं छः दिन में काम करती हैं, यानी वही एम इंटू डी, तो सिक्स इंटू सिक्सटीन बराबर थर्टी टू इंटू एक्स, यानी कितने दिन, तो दिन को हमने एक्स मान लिया। तो सोलह दूनी बत्तीस, दो तिहाई छः, तो एक्स बराबर तीन दिन, यानी कि बारह आदमी तथा आठ महिलाएं मिलकर तीन दिन में कार्य को कर लेंगे। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, यदि पांच पुरुष तथा तीन महिलाएं चार दिन में पाँच सौ अस्सी रुपये कमाते हैं तथा दो पुरुष तथा पांच महिलाएं छः दिन में छः सौ नब्बे रुपये कमाते हैं, तो एक पुरुष का एक दिन का वेतन कितना होगा? या तो एक पुरुष का पूछ सकता है या पुरुष तथा महिलाएं दोनों का ही वेतन पूछ सकता है। इस प्रश्न में केवल एक पुरुष का एक दिन का वेतन पूछा है, तो हमने मान लिया कि एक पुरुष का एक दिन का वेतन एक्स रुपये तथा एक महिला का एक दिन का वेतन कितना है? बाईस रुपये। तो पाँच एक्स यानी कि एक पुरुष का है एक्स तो पाँच पुरुष का पाँच एक्स, तीन महिलाओं का तीन वाई तो पाँच एक्स प्लस तीन वाई इंटू चार। क्या किया हमने? वही एम इंटू डी तो पुरुष प्लस महिलाएँ दोनों है तो पाँच एक्स प्लस तीन वाई इंटू चार बराबर पाँच सौ अस्सी। तो इसे जब हमने सॉल्व किया तो हमारा आया पाँच एक्स प्लस तीन वाई बराबर एक सौ पैंतालीस, समीकरण एक। ठीक उसी प्रकार से दूसरा क्या है? Two x plus five y into six बराबर सिक्स नाइन्टी। तो दो एक्स प्लस पाँच वाई बराबर कितना एक सौ पंद्रह, समीकरण दो। अब समीकरण एक और समीकरण दो दोनों को हम सॉल्व करेंगे। तो समीकरण एक में पाँच से तथा समीकरण दो में तीन से गुणा करेंगे। तो यहाँ से हमें मिला उन्नीस एक्स बराबर तीन सौ अस्सी तो एक्स बराबर तीन सौ अस्सी बटे उन्नीस उन्नीस दूनी अड़तीस, एक्स बराबर बीस। और एक्स को हमने क्या माना था? एक पुरुष का एक दिन का वेतन। अतः एक पुरुष का एक दिन का वेतन कितना आया? बीस रुपये। ठीक है? तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आपने काफ़ी इसे लाइक किया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और जो फर्स्ट टाइम व्यूअर्स हैं इस चैनल पर वो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, क्योंकि ये मैथ्स की टारगेट सीरीज़ है जिसमें डेली दोपहर को तीन बजे वीडियो अपलोड किया जाता है। टॉपिक वाइज इसमें आपको पढ़ाया जाएगा डेली दोपहर में तीन बजे। टाइम याद रखिएगा फ्रेंड्स, डेली दोपहर तीन बजे आपको रोज़ एक दोपहर में तीन बजे नया वीडियो मिलेगा जिसमें आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे जो आपके एग्ज़ाम्स में आए हुए हैं और इसी टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्ज़ाम में आएंगे। ठीक है, वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है या आप प्रैक्टिस करते हैं क्वेश्चंस की और क्वेश्चंस आपको समझ नहीं आते हैं तो मेरे फेसबुक के, ट्विटर के, इंस्टाग्राम अकाउंट्स के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही अवेलेबल है। वीडियो को डाउनलोड करने के फ्री पीडीएफ का लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, जहां पर आप इस वीडियो को बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। और हमारे STUDY 4 WIN के व्हाट्सएप ग्रुप से भी आप जुड़ सकते हैं, जिसमें आपको कोई भी आपका डाउट होता है, कोई भी आपकी क्वेरी होती है तो वहाँ पर आप पूछ सकते हैं। उसका हमारा नंबर है nine four nine six three six nine three five six, nine four nine six three six nine three five six. इस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं और हमारे STUDY 4 WIN के व्हाट्सएप ग्रुप से आप जुड़ सकते हैं। तो कल दोपहर तीन बजे फिर से मैं मैथ्स की टारगेट सीरीज़ में एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने आऊँगा, जिसमें हम कुछ और क्वेश्चंस की बात करेंगे। तब तक के लिए प्रैक्टिस करते रहिए। कोई भी डाउट होता है तो कमेंट्स बॉक्स में भी आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। ऑल the best. स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। नमस्कार।